जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, जिस व्यक्ति के ऊपर माता काली का पहरा होता है उसको सपने में ये पांच चीज़ें प्रतिदिन दिखने लग जाती है। जी हाँ भक्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पांच चीज़ें बताने जा रही हूँ। ये चीज़ें उस व्यक्ति को दिखती है जिसके ऊपर माता काली का पहरा होता है। और कहने को माता काली के अनेक भक्त हैं, लेकिन अनेक भक्तों को ये चीज़ें नहीं दिखाई देती। ये चीज़ें सिर्फ उस भक्त को दिखती है जिससे माता काली प्रसन्न होती है और जिस पे माता काली का पहरा होता है। अब आप लोगों को इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि आज आपको पता चल जाएगा कि आपके ऊपर माता काली का पहरा है या नहीं है। अगर ये चीज़ें कभी भी जीवन में दिखाई दे तो आप इससे समझ सकते हैं कि आपके ऊपर माता काली का पहरा हुआ हुआ है। तभी आपको ये पांच चीज़ें स्वयं माता काली ही सपने के माध्यम में दिखाती है। और ये चीज़ें आपको ज़्यादातर तब दिखेगी जब माता आपके ऊपर अपना पहरा देगी। और पहरा माता काली ज़्यादातर उस व्यक्ति के ऊपर देती है जिस व्यक्ति से माता काली खुश होती है, जिसकी पूजा पाठ सेवा भक्ति से माता प्रसन्न रहती है, तो उसी के ऊपर माता काली पहरा देती है। आपने काफ़ी ज़्यादा देखे होंगे माता के ऐसे कुछ भक्त हैं जिन लोगों के ऊपर माता का पहरा होता है, अगर उनको कोई गलत बोल देता है या कुछ उल्टा सीधा बोल देता है तो वो व्यक्ति नाराज़ हो जाता है। तो उसका बदला कौन लेता है? माता काली। माता काली के भक्तों को जो भी सताता है उसका बदला माता काली ही लेती है। एक बार को भक्त नहीं लेगा, माता काली लेती है। और माता काली का पहरा जिस पे होता है उसी भक्त की रखवाली माता सदैव करती है। तो मैं आपको पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले मैं आप सभी भक्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। अभी आप वीडियो को बारीकी से समझो और ध्यान से सुनो। जब आप इसे बारीकी से समझोगे और सुनोगे तभी आपको पता चलेगा कि आपके ऊपर माता काली का पहरा है या नहीं है। पहली चीज़, अगर आपको सपने के माध्यम में माता काली के मंदिर के दृश्य दिखाई देते हैं, वो भी बड़े-बड़े सिद्धपीठ स्थान के दृश्य और ऐसे ऐसे मंदिर दिखते हैं जहां आप आज तक गए नहीं और जो मंदिर आपने देखा भी नहीं वो मंदिर आपको बार-बार सपने के माध्यम में दिखता है, तो समझ लीजिए कि माता काली आपके ऊपर अपना पहरा दे रही है और इसी वजह से आपको ज़्यादातर मंदिर के दृश्य सपने में दिखने शुरू हो जाते हैं।
दूसरी चीज़, अगर आपको सपने के माध्यम में माता काली की तस्वीर दिखाई देती है या माँ काली की मूर्ति दिखाई देती है, वो भी उग्र रूप की, विकराल रूप की, तो समझ लीजिए कि आपके ऊपर माता काली का पहरा है और माता काली जिसके ऊपर पहरा देती है उसी भक्त को ये चीज़ें सपने के माध्यम में दिखनी शुरू हो जाती है। ये चीज़ें हर किसी को नहीं दिखती, अभी भी इस बात को मान लो, जिस भक्त पे माता काली का पहरा होगा उसी को ये चीज़ें दिखने लगती हैं। तीसरी चीज़, अगर आप लोगों को सपने के माध्यम में माता का कोई भी अस्त्र दिखाई देता है, माता का खप्पर दिखाई दे, माता की तलवार दिखाई दे, माता का त्रिशूल दिखाई दे या माता का गद्दा दिखाई दे, कुछ भी इस तरह का दृश्य कभी भी सपने में लगातार आपको दिखता है तो समझ लेना कि आपके ऊपर माता काली का पहरा है। माँ काली आपके ऊपर अपना पहरा देती है, तभी आपको ये चीज़ें माता सपने में दिखाना शुरू करती है। अब कुछ लोगों को इस चीज़ की ज्ञान होता है तो वो समझ जाते हैं, अब जिन लोगों को ज्ञान नहीं है तो कोई बात नहीं, वो इस वीडियो से समझ जाएंगे जैसे मैं बता रही हूँ। चौथी चीज़, अगर आपको सपने में कभी भी जीवन में माता काली के मंदिर में, आपके घर के मंदिर में या बाहर किसी भी मंदिर में जलती हुई जोत दिखाई दे या जलता हुआ दिया दिखाई दे तो समझ लीजिए कि माता काली का पहरा आपके ऊपर है और माता आपको इस तरह के दृश्य तब दिखाती है जब माता काली किसी पे अपना पहरा देती है। पांचवी चीज़, अगर आप लोगों को सपने के माध्यम में कभी भी जीवन में अपने ऊपर सवारी देखने को मिले या फिर कोई औरत के ऊपर सवारी देखने को मिले तो समझ लेना कि ये जो सवारी आपको दिख रही है, ये सवारी आपको पहली बात तो इसलिए दिखती है कि माता काली आपके ऊपर आने वाले समय में आएगी ही आएगी और इसी तरह आएगी सवारी रूप में। और दूसरा इसका अर्थ ये होता है कि जो माता की सवारी आपको दिखती है सपने के माध्यम में, चाहे आपके खुद के ऊपर दिखे चाहे फिर किसी भी व्यक्ति के ऊपर दिखे, तो ये माता आपको इसलिए दिखाती है कि माता का अभी इस समय आपके ऊपर पहरा है और पहरा तो माता का हो ही चुका है। तो समझ लीजिए जहाँ माता का पहरा होता है जिस व्यक्ति के ऊपर, तो उस व्यक्ति के ऊपर माता को आना ही आना है, चाहे वो आज आए चाहे कल आए, कभी भी आए, माता उसके ऊपर आएगी ही आएगी सवारी रूप में। और माता उस व्यक्ति को मजबूत बनाती है ताकि वो उसके शरीर में सवारी रूप में आए, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो माता की पूजा भी करते हैं और हर चीज़ों से डरते भी हैं, तो उन लोगों के ऊपर माता कभी भूल से भी नहीं आती है, क्योंकि वो लोग ऑलरेडी डरते हैं माता से, तो माता क्यों आएगी उनके ऊपर। तो अगर ये पांच चीज़ें कभी भी जीवन में आपको दिखाई देती है तो समझ जाइए कि आपके ऊपर माता काली का पहरा है और ये चीज़ के बारे में आपको ज़्यादातर कोई नहीं बताएगा, सच्चा भगत ही बता पाएगा। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें।